दोस्तों, ग्रहण के दौरान ये गलती कभी मत करना, खास तौर से जिस दिन सूर्य ग्रहण पड़ने वाला हो उसके बाद आपको ये चीज अपने घर से कभी किसी को मत देना, नहीं तो आपके घर को ग्रहण लग सकता है, आपका काम धंधा ठप हो सकता है, आपके बुरे दौर आ सकते हैं। दोस्तों, 21 जून को सूर्य ग्रहण लगने वाला है। धार्मिक दृष्टि से ये सूर्य ग्रहण काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। ये सूर्य ग्रहण भारतीय समय के अनुसार सुबह 9 बजे के बाद से शुरू होकर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा। इसका सूतक काल 20 जून की रात यानी शनिवार को 10 बजे से शुरू हो जाएगा। आपको बता दें, इस सूर्य ग्रहण के समय ग्रह और नक्षत्रों का ऐसा संयोग बनने जा रहा है जो पिछले 500 सालों में नहीं बना। ऐसे में खास तौर से सूर्य ग्रहण पर या ग्रहण के पड़ने के बाद ये चीज गलती से भी कभी किसी को मत देना, पूरा घर बर्बाद हो सकता है, आपको पाप का भागीदार बना सकता है। ये चीज किसी को देने पर आपके घर को ग्रहण लग सकता है। ये बातें बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, सनातन धर्म में ग्रहण चाहे कोई भी हो, या सूर्य ग्रहण हो या फिर चंद्र ग्रहण, उसकी अवधि आदि हो या फिर पूरी, वो अशुभ ही होता है। हमारे शास्त्र कहते हैं कि जिस दिन ग्रहण पड़ता है उस दिन आपको धारदार चीजें कभी किसी को ना ही देना चाहिए और ना ही खरीदना चाहिए और ना ही पहनना चाहिए। आप इस बारे में विस्तार से शास्त्र को पढ़ सकते हैं। भले ही आप इस बारे में ना जानते हो, लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि सूर्य ग्रहण के दौरान आपको धारदार चीजें ना ही लेना चाहिए और ना ही किसी को देना चाहिए। ऐसा करने से आपको सबसे बुरे दौर का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, शास्त्र ये भी कहता है कि ग्रहण के दौरान भोजन दूषित हो जाता है, इसीलिए ग्रहण के दौरान भोजन करने की सख्त मनाही है। स्कंद पुराण के अनुसार यदि ग्रहण के समय किसी दूसरे व्यक्ति को आप ऐसा भोजन कराते हैं जो दूषित हो जाता है तो आप पाप का भागीदार बन जाते हैं। और वहीं ग्रहण के समय यदि आप किसी दूसरे व्यक्ति का भोजन करते हैं तो मनुष्य के सारे पुण्य भी नष्ट हो जाते हैं। ऐसे में आपको बचना चाहिए और दूसरों को भी ग्रहण काल के समय का बना हुआ भोजन या रखा हुआ भोजन कभी किसी को नहीं देना चाहिए, अन्यथा आपको या आपके घर को ग्रहण लग सकता है।
दूषित भोजन को आप किसी जमीन में गाड़ दें। ऐसे में ये भोजन किसी जानवर को भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये भोजन विषैला हो जाता है। ये आपके लिए नर्क के दरवाजे खोल सकता है। दोस्तों, इस बारे में वैज्ञानिकों का मानना है कि ग्रहण के दौरान कुछ विकिरण वातावरण में मिलकर पृथ्वी पर पहुंचती हैं और ये मनुष्य के सेहत के लिए हानिकारक होती हैं। ये तिरंगे नकारात्मकता से भरी होती हैं, जिससे खाना दूषित हो जाता है। इससे बहुत ही जल्द भोजन में बैक्टीरिया फैलता है। ऐसे में जो भी इस भोजन को ग्रहण करता है तो उसे पाप तो लगता ही है। साथ ही साथ कम उम्र में घुटनों में दर्द, सर में दर्द, पैरों में दर्द, हाथ में दर्द, कम उम्र में थकान आना, कमर में दर्द होना, कई सारी बीमारी उस व्यक्ति को लग जाती है। इसीलिए ग्रहण काल के समय आपको भोजन नहीं करना चाहिए। अगर आपके घर में कोई बीमार व्यक्ति है या छोटा बच्चा है तो वो भोजन कर सकता है। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है।